Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग देखने वाले हैं nominal mix design and densities of ten most important materials. तो इसके हम इसके टॉपिक के रिलेटेड आज हम एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देखेंगे जो ssc_je और RRB JE में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। इस टॉपिक में से भी मैंने जो पुराने हमने पेपर्स वगैरह होते हैं उनको मैंने एनालाइज किया, तो उसमें से देखा मैंने कि डायरेक्टली जो क्वेश्चंस होते हैं सीधे सीधे इस टॉपिक में से भी पूछ लेते हैं, सिंपल क्वेश्चन जो होते हैं। क्योंकि आप अगर देखें ssc_je और RRB JE का जो एग्ज़ाम होता है उसमें मिनिमम ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो सिर्फ मतलब कि बिल्कुल ईजी क्वेश्चन होते हैं, कोई भी उनके आंसर दे सकता है। तो जो ईजी क्वेश्चन है वो बिल्कुल हमारे रहने नहीं चाहिए, क्योंकि पहले तो हम लोगों को ईजी प्रिपेयर करने है, क्योंकि लेवल को राइज करना है हम, हम लोगों को। तो ये जो चीज़ें होती हैं Densities वगैरह पूछ लेते हैं, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। जैसे टेन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मटेरियल्स है जिनकी डेंसिटी सीधे सीधे पूछ लेते हैं, जो मतलब हमारे स्टेट्स के वगैरह एग्जाम रहते हैं वगैरह और भी, तो उसमें, उसमें भी डायरेक्टली पूछते हैं। ssc_je वगैरह में तो पूछते हैं, और NOMINAL MIX DESIGN जैसे पूछ लिया M25 का ग्रेड क्या है, M20 का ग्रेड क्या है, तो ये डायरेक्टली एग्जाम आपको देखने को मिलता है। जब हम बोलते हैं कि mix proportion जो होता है ये क्या होता है, मतलब कि उस सबको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो करते हैं आज की वीडियो को शुरू। तो फर्स्ट है हमारे पास NOMINAL MIX DESIGN मेरे पास है, इसका देख लेते हैं। तो एक इस, इस तरफ हमारे पास जो है वो है grade of cement, grade of cement concrete है हमारे पास, उसके बाद प्रोपोर्शन है। तो जो प्रोपोर्शन होता है सबसे पहले अपने को ये देखना है कि ये प्रोपोर्शन होता किस किस का है। तो जैसे M5 का प्रोपोर्शन है वन जैम फाइव जैम टेन टेन, तो सबसे पहले आपके माइंड में ये स्ट्राइक होना चाहिए कि ये वन क्या है, फाइव क्या है और टेन क्या है। बेसिकली जो वन है ये है सीमेंट का, सीमेंट, और फाइव जो है फाइन एग्रीगेट, और जो टेन जो है कोर्स एग्रीगेट। तो इसका मतलब जैसे आपने क्या किया, मैं आपको ऐसे सिंपल एग्जांपल दूँ, अगर आप वन के जी सीमेंट लेते हो तो आपको फाइव के जी क्या लेना है, एग्रीगेट लेने हैं, और टेन के जी क्या लेना है, कोर्स एग्रीगेट के लेने हैं। तो ये इसका ऐसे प्रोपोर्शन होता है, ठीक है। तो अब आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि ये सीमेंट, फाइन एग्रीगेट और कोर्स एग्रीगेट का प्रोपोर्शन होता है। तो देखते हैं डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स के लिए कौन कौन से प्रोपोर्शन होते हैं। M5 का हमने देख लिया। M7.5 का अगर हम देखें तो वन जैम फोर जैम एट होता है। M10 का वन जैम थ्री जैम सिक्स होता है। M15 का वन जैम टू जैम फोर होता है, और M20 का वन जैम वन पॉइंट फाइव जैम थ्री होता है। तो M25 का जो होता है वो होता है वन जैम वन जैम टू होता है। तो ऐसे आप ग्रेड देख रहे होगे। अब आप सोचोगे कि इसको कैसे लर्न किया जाए, याद करना, क्योंकि ऐसे तो आपको याद करने पड़ेंगे, लेकिन मैं आपको सिंपल ट्रिक्स बताता हूँ जिसके ज़रिए आप कभी भी इनको भूलोगे नहीं। बस आपको दो या तीन चीज़ें याद रखनी है सिंपल, और उसके बाद आप लोग इस, इन ग्रेड्स को आसानी से याद कर सकते हो। तो देखते हैं क्या करना है। सबसे पहले, सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, सीमेंट का जो प्रोपोर्शन है ना वो सबके लिए वन होता है, तो वन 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 लिख लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, M25 ग्रेड के लिए देखिए पहले वन वन लिखना है, तो लास्ट वाले से जो है ना फिर से वन से शुरुआत करनी है। फाइन एग्रीगेट के लिए वन लिखना है, और उसके बाद जो कोर्स एग्रीगेट होता है वो सिंपली आपको एक चीज़ याद रखनी है, फाइन एग्रीगेट को डबल करेंगे तो कोर्स एग्रीगेट आ जाएगा। वन को डबल करा तो टू आ गया, तो ये कोर्स एग्रीगेट का हो गया। सिर्फ इतना याद रखना आपको कि वन होता है फाइन एग्रीगेट के लिए M25 का। तो बा-, उसके बाद कोर्स एग्रीगेट को डबल कर देना सीमेंट के लिए, तो मैंने आपको पहले बता दिया कि सबके लिए वन ही होता है। उसके M20 का देखें तो सीमेंट के लिए तो वन ही रहेगा। अब जो नीचे M25 का फाइन एग्रीगेट का वन था ना, उसमें जीरो पॉइंट फाइव आप और ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, और वन पॉइंट फाइव को डबल करेंगे तो थ्री हो गया।
अब एम फिफ्टीन के लिए सेम वही प्रोसीजर है, वन पॉइंट फाइव में जीरो पॉइंट फाइव और ऐड कर दो तो टू आ गया, तो वन तो सीमेंट का है ही है पहले, टू को डबल कर देंगे तो फोर आ जाएगा, कोर्स एग्रीगेट का पता चल जाएगा। बस अब सिंपल सी चीज़ आपको याद रखनी है इस पॉइंट पे जाके कि जो एम टेन के लिए होगा ना, उसके लिए हम लोग जीरो पॉइंट फाइव ऐड नहीं करेंगे, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, वन ऐड करेंगे। टू में, टू में वन ऐड करेंगे तो थ्री हो गया, थ्री को डबल करेंगे तो सिक्स हो गया, वन जैम थ्री जैम सिक्स आ गया। Same M seven point five में जाएंगे तो अब हम लोग किसको ऐड करते चलेंगे, एम टेन के लिए देखें तो, हाँ, एम सेवन पॉइंट फाइव के लिए देखें, टेन के लिए देख लिया हम लोगों ने, सेवन पॉइंट फाइव में देखें तो थ्री में हम वन ऐड करेंगे तो फोर हो जाएगा, वन जैम फोर जैम एट हो जाएगा, फोर को डबल करेंगे तो एट हो जाएगा। उसके बाद एम फाइव के लिए देखें तो फोर में प्लस वन कर देंगे, फाइव हो जाएगा और टेन हो जाएगा। कौन सी चीज़ें याद रखनी है, सिर्फ तीन चीज़ें याद रखनी है। पहला सीमेंट के लिए वन वन लिख लेना है, दूसरा जो फाइन एग्रीगेट होते हैं, अपना एग्रीगेट होता है उसका M25 के लिए वन होता है, और तीसरा कोर्स एग्रीगेट को डबल कर देना है। और एक चीज़, सॉरी मैंने तीन चीज़ चार चीज़ें याद रखनी है। और एम टेन में जब हम लोग जाएंगे ना, एम टेन में तो एम फिफ्टीन में तो टू तक ही होगा, टू के बाद में प्लस वन कर देना है तो थ्री कर देना है उसमें, तो मतलब प्लस वन करना है। उसके नीचे जो है ना, जो नीचे के तीन ग्रेड है आपको सीधा याद रखना है, नीचे के तीन ग्रेड में जीरो पॉइंट फाइव जो है, एम ट्वेंटी और एम फिफ्टीन में जीरो पॉइंट फाइव ऐड करा हुआ है, और ऊपर के ग्रेड देखें हम लोग तो उसमें वन ऐड करा हुआ है। बस इतना ही आप चीज़ आप चीज़ ध्यान रखनी है। तो इससे आप मतलब कभी भी आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप कभी भी इस टेबल को बना सकते हो और जो ग्रेड आपको पूछा है आपको जस्ट इन फाइव सेकंड आप उस ग्रेड का प्रोपोर्शन बता सकते हो। तो आप देखते हैं Densities, ये हमारे पास मटेरियल्स हैं कुछ और उनकी डेंसिटी दी हुई है। पहले मैं आपको बता दूं कि डेंसिटी जो होती है केजी पर मीटर क्यूब में होती है। तो पहले सबसे हमारे पास सीमेंट, सीमेंट की डेंसिटी कितनी होती है, one thousand four hundred thirty, fourteen hundred thirty K G per metre cube रहती है। सैंड की जो सबकी इनकी के जी पर मीटर क्यूब है। तो जो सैंड की है, सैंड की डेंसिटी कितनी है, फिफ्टीन हंड्रेड होती है। एग्रीगेट की जो होती है वो होती है सिक्सटीन हंड्रेड होती है। स्टील की अगर देखें तो वो कितनी होती है, सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी होती है। वाटर की कितनी होती है, वन थाउजेंड होती है। सॉइल की अगर देखें तो sixteen hundred to eighteen hundred के बीच में रहती है। पीसीसी वर्क जो हमारा रहता है उसकी रहती है twenty four hundred. RCC work की ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रहती है। आरसीसी की तो आपको कभी भूलेगी नहीं क्योंकि स्टील वगैरह concrete वगैरह में तो हम डेली इसको यूज़ करते रहते हैं। ब्रिक की जो होती है वो एटीन हंड्रेड होती है और वुड की जो होती है eight hundred to sixteen hundred के बीच में होती है। ये मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट Densities हैं इन मटेरियल्स की। ये मतलब डायरेक्टली बहुत से एग्जाम है, अगर मैं आपको फ्रेंड्स आपको बताऊं तो उनमें डायरेक्टली पूछा जाता है। आपको लगता होगा कि ssc_je या आरआरबी जे हार्ड है, ये बिल्कुल हार्ड नहीं होते, सिंपल एग्जाम होते हैं। इसमें आपके सिर्फ बेसिक कंसेप्ट चेक किए जाते हैं। आप, आप इसका एग्जाम देखोगे ना तो मुश्किल से आपको कोई दस बारह क्वेश्चन मिलेंगे जो मतलब कि लेवल के होते हैं। बाकी क्वेश्चन जो होते हैं बिल्कुल ईजी क्वेश्चन होते हैं बिल्कुल, तो उनको आप अच्छे से कवर कर सकते हो। तो इसमें एक चीज़ और पूछते हैं कि जैसे मैं आपको बताता हूँ, एक सेकंड हम पेन ले लेते हैं।
जैसे डेंसिटी आपको पता है, मैं अगर डेंसिटी का फॉर्मूला पूछूँ आपको तो डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, मास बाई volume होता है। तो आजकल क्या करते हैं, सीधा नहीं पूछते, कई बार ऐसे पूछ लेते हैं। अगर आपको बोलेंगे if volume अब आपको दिया हुआ है वन मीटर क्यूब दिया हुआ है, बताओ कि जो सीमेंट का है वो मास कितना होगा, ठीक है। हमें volume दिया हुआ है तो मास निकालना है अपने को, ठीक है। ये रहा मास, तो मास क्या हो जाएगा, mass is equal to density into volume. तो डेंसिटी कितनी है हमारे पास, वन फोर थ्री ज़ीरो सीमेंट की, और volume कितना है, कितने मीटर क्यूब के लिए निकालना है, वन के लिए, तो कितना आ जाएगा, फोर्टीन हंड्रेड थर्टी आ जाएगा, ठीक है। अगर अभी मैं इस क्वेश्चन को चेंज कर दूँ, मैं volume वन की जगह इधर टू कर देता हूँ, ठीक है, तो वन को आप देख लेना, टू लिखा है मैंने, ये टू कर देता हूँ अगर मैं, तो अब अगर आपको कोई बोले कि अगर ऐसे क्वेश्चन आपको दे दिया तो volume, volume is given as two metre cube, find the mass of the cement, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, डेंसिटी आपको पता है, इसको टू से मल्टीप्लाई करा देंगे सिंपली। अगर टू से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये कितना हो जाएगा, टू एट सिक्स जीरो। तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या आ जाएगा, टू एट सिक्स जीरो आ जाएगा। इसको आप उसके बाद में अगर हम लोग मतलब आप चीज़ समझ गए ना मैं आपको क्या कहना चाहता हूँ, इसको मतलब बेसिकली आपको सीधा मल्टीप्लाई कराना है, टू रखेंगे थ्री रखेंगे तो थ्री से मल्टीप्लाई करा देंगे। ऐसे ही किसी भी मटेरियल के लिए आपको पूछा जा सकता है कि आप डेंसिटी बताओ कितनी आएगी इसकी। एक सेकंड, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, सॉरी। तो ये थी Densities वगैरह, हमने देखा कि कैसे निकालते हैं। अगर आपको density, density is equal to mass by volume होता है, तो अगर आपको मास पूछा हो तो आप निकाल सकते हो। अब मतलब क्वेश्चन चेंज भी हो सकता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया density is equal to mass by volume होता है, ठीक है। तो अगर आपको मास दे रखा है, डेंसिटी दे रखी है, तो volume पूछा है तो volume क्या हो जाएगा, volume is equal to mass by density हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। और अगर आपको मास और volume दे रखा है तो डेंसिटी पूछा है तो आप किसी मटेरियल की डेंसिटी भी निकाल सकते हो। आपको आपको बोल दिया कि किसी जो वो मास है किसी चीज़ का, जैसे मास दे दिया, मास मतलब कि सीमेंट का जो वेट है वो दिया हुआ है तो फोर्टीन हंड्रेड थर्टी दिया हुआ है और उसका volume दिया है वन मीटर क्यूब दिया हुआ है, तो बताओ उसकी डेंसिटी क्या होगी। तो आप सीधा density mass divided by volume करेंगे तो आपको डेंसिटी मिल जाएगा यहाँ से। तो ये सब चीज़ें आपको मतलब इंटरपोलेशन किया है, जहाँ से density is equal to mass by density mass by volume होती है, volume निकालना होगा तो मास बाई डेंसिटी हो गया, मास निकालना है तो volume इंटू डेंसिटी होगा। बस ये सिंपल सी चीज़ें हैं जिनका आप लोगों को ध्यान रखना है, बाकी इसमें कुछ नहीं है बाकी। तो आज की वीडियो में इतना ही। हम लोगों ने आज की वीडियो को क्विक रिवाइज कर लेते हैं। क्या क्या देखा हम लोगों ने, nominal mix design देखा हम लोगों ने, किसका, एम फाइव का, एम सेवन पॉइंट फाइव का, एम टेन का, फिफ्टीन का, ट्वेंटी का और M25 का। याद रखने का तरीका देखा हमने, कैसे याद रखना है उसको। पहले सीमेंट के लिए वन वन लिख लेना है, उसके बाद जो हमारा M25 होता है उसका वन लिख लेना है फाइन एग्रीगेट का, और उसको डबल कर देना है कोर्स एग्रीगेट के लिए तो टू आ जाएगा। उसके बाद हमने एम ट्वेंटी का देखा, ट्वेंटी में वन पॉइंट फाइव हो जाएगा क्योंकि जीरो पॉइंट फाइव ऐड कर देना और उसका वन पॉइंट फाइव को डबल करेंगे तो थ्री हो जाएगा। उसके बाद अगर हम एम फिफ्टीन की बात करें तो एम फिफ्टीन में वन पॉइंट फाइव का जो है प्लस जीरो पॉइंट फाइव और प्लस करेंगे तो टू हो जाएगा, तो वो कोर्स एग्रीगेट के लिए फोर हो जाएगा। उसके बाद जब हम लोग एम फिफ्टीन को एम टेन की बात करें तो एम टेन में क्या होगा, टू में प्लस वन करना होगा तो थ्री हो जाएगा, वन जैम थ्री जैम सिक्स हो जाएगा। और एम सेवन पॉइंट फाइव के लिए वन जैम फोर जैम एट हो जाएगा। और एम फाइव के लिए कितना हो जाएगा, वन जैम फाइव जैम टेन हो जाएगा। तो ये सिंपल सी चीज़ें हमने देखी। उसके बाद हमने Densities देखी डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स की, तो मतलब ये टेन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरियल्स हैं इनकी डेंसिटी आपको डायरेक्टली पूछ लेते हैं। उसके बाद हमने देखा कि डेंसिटी जो होती है मास बाय volume होता है। तो अगर किसी आपको पूछा है कि मास निकालने के लिए बोला हुआ volume दिया हुआ है, टू मीटर क्यूब दिया हुआ है, तो आपको बताइए कि volume कितना आएगा। तो volume को मास कितना आएगा, तो मास को आप मज़े से निकाल सकते हो डेंसिटी इंटू volume करके। तो डेंसिटी आपको मटेरियल्स की इनकी ज़्यादा होनी चाहिए, तो volume जितना आपको क्वेश्चन में गिवन रहेगा उससे मल्टीप्लाई करा के सीधा आंसर दे सकते हैं। जहाँ आपको डेंसिटी पूछ ली जाए, आपको मास और volume दे रखा हो तो density is equal mass by volume होता है, तो उससे भी आप निकाल सकते हो। और जहाँ volume अगर पूछा जाता है तो मास बाई डेंसिटी कर लेंगे, सिर्फ इंटरपोलेशन करनी है फॉर्मूले के ऊपर नीचे से करना है, ये तो सिंपल टेंथ का रूल है, तो इसमें आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और Bell Icon को प्रेस कर लीजिए ताकि जब मैं नई वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक अनाउंसमेंट करनी थी इसके रिलेटेड अभी मुझे, तो हम लोगों का जो चल रहा है प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस एंड वैल्यूएशन चल रहा है, तो उसकी वीडियोस अब रेगुलरली मैं अपडेट करता रहूँगा। अगर आप लोगों को मतलब एस्टीमेट करना सीखना है कि कैसे कोई घर है तो उसका एस्टीमेट कैसे करना है, मटेरियल्स क्वांटिटीज़ वगैरह कैसे करनी है, तो आप मेरी वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि इसमें इस पूरी प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस एंड वैल्यूएशन को इसलिए मैंने स्टार्ट किया है कि आपको एस्टीमेट वगैरह जो करना होता है उसमें जो अगर प्रॉब्लम्स रह जाती हैं, कुछ बच्चों को पता नहीं चलता है, अकेडमिक ईयर में प्रेजेंट नहीं होते क्लासेस वगैरह में, या कुछ मतलब और भी प्रॉब्लम्स रहती हैं, तो अगर वो नहीं सीख पाए हैं अच्छे से तो हम उन लोगों को पूरा अच्छे से सिखा देंगे कि आपको कैसे क्वांटिटीज़ निकालनी है वगैरह वगैरह जो भी रहता है हमारा रेट एनालिसिस क्या होता है वगैरह जो भी है, तो कैसे लेते हैं हम लोग, कितना प्राइस आएगा। तो अभी मैंने दो videos professional practices and valuation को लेकर बना के अपलोड करी हुई हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो आप उन्हें देख सकते हो मेरे चैनल पर जाके। फर्स्ट वीडियो जो थी एरिया और volume कैलकुलेट करनी थी बेसिक, और सेकंड मैंने सेंटर लाइन का बेसिक मेथड बताया हुआ है कि सेंटर लाइन को कैसे सॉल्व करते हैं अगर सेंटर लाइन से हमें क्वांटिटी फाइंड करनी हो। तो इसके साथ साथ हम लोगों का mcq सेशन भी चल रहा है जिसमें अभी मैं सीमेंट कवर कर रहा हूँ, और जल्दी ही मैं अब सीमेंट के जो ऐसे क्वेश्चन हैं इनको ख़त्म करने के बाद सीमेंट के 2012 से लेके 2019 तक के जितने भी ssc_je में पूछे हुए क्वेश्चन हैं उन सबको आपके एक साथ लेके आऊँगा और आपको उन सब क्वेश्चन को एक साथ देखने को मिलेगा और आप उनको अच्छे से सॉल्व कर सकते हो और देख सकते हो कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछ-, पूछे जा रहे हैं एग्जाम्स में, तो उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो थैंक यू वंस अगेन मेरी वीडियो को देखने के लिए।